नमस्ते दोस्तों, आज हम अंगूर का जैम बनाएँगे। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाने में बहुत ही आसान है। बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और बनाना इतना आसान है कि आप लोग रोज़ ही बना के खाएँगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमने ढाई सौ ग्राम अंगूर ले लिया है। इनको अच्छे से गुच्छे से तोड़ के धो लिया है, एकदम साफ़ कर लिया है। अब इनको मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड कर लेना है। देखिए हमने ग्राइंड भी कर लिया है। इस तरह से पेस्ट होना चाहिए। अच्छे से पीस लेना है। अब एक कढ़ाई या फिर पैन ले लेना है, उसमें इसको डाल देना है। अब चलाते हुए पका लेना है। लगातार चलाते रहना है या फिर बीच बीच में छोड़ छोड़ के चलाते रहना है। देखिए पकने लगा है। अब थोड़ी सी चीनी डाल देना है। तीन चम्मच चीनी डाला। अब थोड़ा सा अंगूरी कलर लाने के लिए ग्रीन कलर डाल दिया। ये फ़ूड कलर है और अच्छे से मिक्स कर देना है। इससे बहुत अच्छा कलर आ जाता है और खाने में और देखने में भी अच्छा लगने लगता है जैम। अब चलाते हुए इसको पका लेना है, जिससे चीनी भी अच्छे से पक जाएगी। थोड़ी देर में थिक होने लगेगा। देखिए थिक होने लगा है। चीनी डालने से कलर भी कितना अच्छा आने लगा है, शाइनी कलर आ गया है। अब थोड़ा सा नींबू का रस डाल देना है, क्योंकि थोड़ा सा खट्टा भी रहता है तो अच्छा लगता है। क्योंकि खटमिठा जैम रहता है तो अच्छा लगता है, इसलिए थोड़ा सा नींबू का रस डाल देना है। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि थोड़ा सा खट्टे मीठे अंगूर हैं, उसी से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। देखिए चलाते हुए एकदम परफेक्ट हो गया है, बस इतना ही पकाना है। अब इसको उतार लेना है इंडक्शन बंद करके और ठंडा कर लेना है। ठंडा करके एक जार में भर के रख देना है। जार को भी अच्छे से धूप में सुखा लेना है धो के, जिससे पानी ना रह जाए। पानी रहेगा तो जल्दी ख़राब हो जाएगा, इसलिए सुखा लेना है। अब जार में इस तरह से भर देना है इसको। ये जैम आप लोग बहुत दिन तक यूज़ कर सकते हैं, ख़राब नहीं होता है। रोटी पराठा के साथ खा सकते हैं या फिर ऐसे भी खा सकते हैं या फिर ब्रेड में लगा के खा सकते हैं। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये जैम खाने में बहुत टेस्टी लगता है, बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। अब रोटी में लगा के आप लोगों को दिखाते हैं, देखिए कितना अच्छा लगता है, कलर भी कितना अच्छा आ गया है। बच्चों को इस तरह का जैम बहुत ही पसंद आता है। रोटी में लगाकर खाइए, बहुत टेस्टी रोटी लगती है। देखिए अच्छे से चुपड़ लिया है रोटी में। ऐसे ब्रेड में भी लगा के खा सकते हैं। इस तरह से बच्चों को दीजिए रोटी, बच्चे बहुत पसंद करेंगे। आप लोगों को मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ऐसे ही अपना प्यार दुलार बनाए रखें। मिल।